नमस्कार, Medical Mike में आपका स्वागत है। क्या कद्दू के बीजों से सचमुच हो सकता है वजन कम? जानिए कैसे। कद्दू से ज्यादा उसके बीज चर्चा में रहने लगे हैं। इसका कारण इनका वजन घटाने की डाइट का हिस्सा बनना है। असल में इन बीजों में मैग्नीशियम से लेकर कॉपर तक कई पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो सेहत के लिए तो अच्छे हैं ही, साथ ही वजन घटाने में भी मदद करते हैं। इन बीजों में विटामिन बी, आयरन और प्रोटीन की भी अच्छी खासी मात्रा पाई जाती है। इसके अलावा इन्हें वजन कम करने के साथ-साथ शरीर से गंदा कोलेस्ट्रॉल बाहर निकालने के लिए भी जाना जाता है। वजन घटाने के लिए कद्दू के बीज। कद्दू के बीज पोषक तत्वों का पावर हाउस होते हैं। इन बीजों में प्रोटीन, हेल्दी फैट्स और फायदेमंद फाइबर भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। पुरुष व महिलाएं दोनों ही इसे सेहतमंद स्नैक्स की तरह खा सकते हैं। इन बीजों को खाने पर पेट लंबे समय तक भरा हुआ भी महसूस होता है, जिससे फूड इंटेक कम होता है। कद्दू के 100 ग्राम बीजों में लगभग 560 कैलोरी और दिन भर में शरीर को जितने प्रोटीन की जरूरत होती है उसका 50% तक मिल जाता है। इसके साथ ही कद्दू के बीजों में कई एंटीऑक्सीडेंट्स भी पाए जाते हैं। कैसे खाएं कद्दू के बीज? इन बीजों को पचाना आसान होता है, इसलिए भी ये पेट के लिए और वजन कम करने के लिए अच्छे स्नैक साबित होते हैं। इन्हें खाने के लिए इन्हें धोकर सुखा लें। इन बीजों को हल्का भुना भी जा सकता है। आप सूप बनाने में इन बीजों का इस्तेमाल कर सकते हैं। सूप के ऊपर गार्निशिंग करते हुए इन बीजों को डालें। आपको सूप पीते समय एक्स्ट्रा क्रंच मिलेगा। स्मूदी या दही के साथ कद्दू के बीज खाए जा सकते हैं। कद्दू के बीजों का मक्खन। आपने शायद ही पहले कभी कद्दू के बीजों से मक्खन बनने के बारे में सुना होगा। यह मक्खन खाने में बेहद स्वादिष्ट होता है और आप इसे बड़ी ही आसानी से अपनी Weight Loss डाइट का हिस्सा बना सकते हैं। सबसे पहले तीन कप कद्दू के बीज ले लें। इसके बाद इन बीजों को पाँच मिनट के लिए 350 एफ पर पका लें। अब मिक्सर में कद्दू के बीज डालकर पीस लें। इसमें एक चम्मच दालचीनी का पाउडर, एक चम्मच मसाले, एक चम्मच मेपल सिरप और एक चुटकी नमक डालकर फिर से पीस लें। तैयार है आपका कद्दू के बीज का मक्खन। ऐसे ही अन्य खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहें Medical Mike. साथ ही हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।